स्टार प्लस की मस्त पॉपुलर सीरियल Iss pyaar Ko kya Naam Doon में dipawali की तैयारी चल रही है और Khushi और अंजलि जी मिलकर के रंगोली बना रही हैं। वहीं पर Arnav स्टूल पे खड़ा होकर के बिजली के बल्ब को ठीक कर रहा है। Khushi बड़बड़ाई जा रही है कुछ शादी के बारे में। अंजलि पूछती हैं कि Khushi जी आप क्या बड़बड़ा रही हैं, शादी क्या कह रही हैं शादी के बारे में, किसकी शादी, अपनी शादी। और Arnav उसे घूरने लगता है। तो फिर Khushi कहती है अंजलि जी आपकी शादी कैसे हुई? तो अंजलि बताती है कि मेरा शादी तो लव मैरिज है। Khushi कहती है कि कैसे आपने जाना कि लव मैरिज मतलब आपको इनसे प्यार हुआ है। तो अंजलि बताती है कि ये तो मेरा बहुत ख्याल रखते थे, मुझे शुरू से ही बहुत अच्छे लगते थे, मेरी हर बात को ये समझ जाते थे। करती है फिर भी कैसे पता चलेगा कि किसी से प्यार है। तो अंजलि कहती है जब किसी को कितना भी देखो और देखने से भी जी नहीं भरे, सुबह उठो तो उसी का चेहरा सामने नज़र आए और लगे वो सामने हो तो कितना अच्छा होगा, उसके खुशी में ही खुशी हो, तो ऐसा अगर लगे तो समझते हैं कि प्यार है। अंजलि बताए जा रही है और Khushi और Arnav एक दूसरे को देखे जा रहे हैं प्रेम से, जैसा कि सीरियल में होता है। अंजलि कहती है अरे मुझे याद आ गया है इनके बारे में बात करके, ये कहाँ पर हैं। और अंजलि उठकर चली जाती है। उसी समय कभी Khushi Arnav को देखता है और कभी Arnav Khushi को देखता है और Khushi जो है थोड़ा सा असहज फील करती है और वहाँ से उठने लगती है। जैसे ही उठती है तो Arnav के स्टूल पर उसका नज़र जाता है और वह कहता है कि Arnav जी आपका स्टूल गिरने ही वाला है। और जैसे ही इतना बोलती है कि Arnav धड़ाम से Khushi के ऊपर और गिर जाती है और साथ में रंगोली के नीचे रंगोली भी पूरा बिगड़ जाता है। Khushi और Arnav का यह सीन जैसे कि फिल्म और सीरियल में दिखाया जाता है कि यह सीन बहुत ही रोमांटिक होता है, वही कुछ इस तरह से दिखाया गया है कि दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं और उठ नहीं पा रहे हैं। थोड़ी देर बाद Khushi उठना चाह रही है और उठ नहीं पा रही है। Arnav कहता है रुको, और वह Khushi का हाथ निकालते हैं, फिर दोनों उठ जाते हैं। Arnav जब उठते हैं तो Khushi की तरफ अपना हाथ बढ़ाते हैं उठाने के लिए, और जैसे ही हाथ बढ़ाते हैं Arnav फिर Khushi को अपनी तरफ खींच लेता है। तभी घर के अन्य लोग अंजलि और मामी जी और लावण्या आती है और कहती है आवाज़ कैसी है। तो Khushi कहती है कि Arnav जी स्टूल से गिर गए। तो अंजलि कहती है कोई बात नहीं है, रंगोली बिगड़ गया तो Arnav तुम्हें चोट तो नहीं लगा। Arnav कहता है नहीं दी मुझे चोट नहीं लगा है। और मामी जी कहती हैं हेलो हाय बाय बाय।
दूसरे सीन में लावण्या कहती है, खुशी मुझे साड़ी पहनाना सिखा दो। और लावण्या को साड़ी पहनाने के लिए खुशी जाती है और लावण्या को साड़ी पहनाना सिखाती है। इस क्रम में खुशी खुद भी साड़ी पहन के दिखाने लगती है। वहीं सामने Arnav पौधों में पानी दे रहा होता है और फिर से उसकी निगाह खुशी पे पड़ जाती है और वह खुशी को एकटक निहारने लगता है, बस निहारे जाता है और खुशी की भी जो है नज़र Arnav पे पड़ जाता है और खुशी भी उसे निहार बस एकटक निहारे जाती है और कुछ ऐसा भी फील करती है। लावण्या बीच में टोकती है, खुशी मुझे साड़ी पहनाना बताओ ना। खुशी थोड़ा सा असहज होकर बताती है। फिर उसकी नज़र Arnav पे पड़ जाता है। Arnav जो कि नज़र उसके गिर ही नहीं रहा है, देखे जा रहा है। तब लावण्या का नज़र Arnav पर पड़ता है और वह Arnav के पास आकर कहते हैं, ए सर ये क्या गमले का पानी बिल्कुल ओवरफ्लो हो गया है। और तब Arnav का जो है ध्यान भंग होता है और वह सकपका जाता है। इधर फिर लावण्या आती है और खुशी से कहती है, ठीक है खुशी मुझे साड़ी पहनाना सिखाओ। तो खुशी कहती है, लावण्या जी मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है, अब मैं कल आपको साड़ी पहनाना सिखाऊंगी।